तस्वीरों में दिख रही ये सुरंग कठुआ के hiranagar सेक्टर में अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास पकड़ी गई है। इस सुरंग के पकड़े जाने से पाकिस्तान के आतंकियों के भेजने की साजिश का पर्दाफाश हुआ है। इस सुरंग का पता बीएसएफ ने एक अभियान के दौरान लगाया। बीएसएफ ने सुबह गश्ती के दौरान बोबिया गांव में इस सुरंग का पता लगाया जो आतंकवादियों की घुसपैठ के लिए बनाया गया था। सुरंग का पता चलते ही बीएसएफ के उच्च अधिकारी भी मौके पर पहुंचे और पूरे इलाके का जायजा लिया।
हमारे साथ इस समय जुड़ चुके हैं IG BSF Jammu frontier NS Jamwal. Jamwal साहब, सबसे पहले आज तक से बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। पाकिस्तान की एक और साजिश जो है उसका पर्दाफाश हुआ है। बीएसएफ ने एक और tunnel जो है उसको डिटेक्ट किया है अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर। आप इसके बारे में हमें और जानकारी दीजिए।
ये हमारा एक कैंपेन चला हुआ है एंटी टनलिंग ड्राइव को लेके, और पिछले तीन महीने में आपने देखा कि तीन चार टनल्स जो हैं हमने डिटेक्ट की हैं। ये उसी की एफर्ट का नतीजा है कि हम ये tunnel भी जो है हम ढूंढ पाए हैं। ये tunnel करीब 150 मीटर लंबी है और 25 से 30 फुट गहरी tunnel है, तीन से चार फुट का डाया है इसका, और इसको प्रॉपर इंजीनियरिंग एफर्ट से बनाया गया है। इसमें जो सैंड बैग्स की मार्किंग मिली है ये इंडिकेट करती है कि पाकिस्तान के इसमें सैंड बैग्स वगैरह इस्तेमाल हुए हैं। तो हमारा जो एक कैंपेन चला हुआ है उसकी ये सक्सेस है, and I will give credit के जो हमारी इंटर एजेंसीज हैं, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेज हैं, हमारे बीएसएफ के ट्रुप्स हैं जो ग्राउंड के ऊपर काम कर रहे हैं, उन्होंने इसको ढूंढ निकाला है।
तो इसका ओरिजिन क्या अंतर्राष्ट्रीय सीमा की दूसरी तरफ है?
हाँ, इसका ओरिजिन जो है ये मैं मानता हूँ कि कम से कम 30-40 मीटर अंदर पाकिस्तान के अंदर से।
तो सीधे तौर पर पाकिस्तानी रेंजर्स की सहायता के बिना ऐसी tunnel नहीं बनाई जा सकती।
नहीं, ये ऑब्वियसली पाकिस्तान इस्टेब्लिशमेंट के बगैर इसका बनाना बहुत मुश्किल है। उसमें रेंजर्स का भी हाथ हो सकता है, आईएसआई का भी हाथ हो सकता है और उनकी इंटेलिजेंसीज का भी हाथ है इसमें।
क्योंकि ये tunnel आज सुबह ही डिटेक्ट हुई है, जो शुरुआती जांच है उसके अनुसार क्या लगता है सर आपको कि ये जो tunnel है क्या हाल फिलहाल में इसको खोदा गया था या ये पुरानी tunnel है?
ये थोड़ी सी पुरानी tunnel लग रही है, अब रिसेंटली तो ये इस्तेमाल में नहीं लाई गई है। बाकी हम इन्वेस्टिगेशन में पता करते हैं कि ये कब पहले यूज़ हुई है, नहीं हुई है, क्या हुआ है, बट ये डिटेक्ट हो गई है, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है।
अच्छा सर, पिछले छः महीने का अगर हम डाटा देखें तो कितनी ऐसी टनलें मिली है यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय सीमा के सेक्टर पर पूरा?
टोटल करीब 9 से 10 टनल्स हमने डिटेक्ट करी हैं पूरे जम्मू बॉर्डर के ऊपर, और तीन टनल्स वेरी रिसेंटली जो हमने डिटेक्ट करी हैं सांबा और कठुआ डिस्ट्रिक्ट में।
अच्छा, तो सर ये जो एंटी tunnel ड्राइव जो चल रहा है सीमा सुरक्षा बल के द्वारा, क्या इसको और भी इंटेंसिफाई किया जाएगा आने वाले दिनों में?
हाँ, इसको हम करेंगे, इसके ऊपर और भी एफर्ट्स जो लाने की आवश्यकता है उसको ज़रूर लाएंगे, और मुझे उम्मीद है कि अगर इस प्रकार के और भी कोई टनल्स हैं हम उनको ढूंढ निकालेंगे।
तो सर इसमें कोई खुफिया जानकारी थी इस tunnel के बारे में या ये जो यहाँ पर कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है उसके ज़रिए पता लगा?
नहीं, हमारे पास में कुछ इंटरपोर्ट्स थे इसके ऊपर, इसको लेके, और हमारी एफर्ट भी जो है वो लगी हुई थी और ये भी एक ही उसी का कैंपेन का ही हिस्सा है कि इसको कैसे हमने कर
क्या हाल फिलहाल में कोई आतंकी इस सुरंग का प्रयोग करके घुसपैठ किए हैं यहाँ पर?
अभी रिसेंटली तो मुझे नहीं लगता है कि इसको इस्तेमाल में लाया गया है, पहले कभी लाया गया होगा, मैं उसका अभी इन्वेस्टिगेशन हम उस चीज़ की करेंगे।
आतंकियों की घुसपैठ के लिए बनाई गई इस सुरंग की लंबाई लगभग 150 मीटर नापी गई है। इस सुरंग से कुछ सीमेंट की बोरियां भी बरामद हुई हैं, जिनमें पता पाकिस्तान के कराची का लिखा है। और ऐसा भी बताया जा रहा है कि सुरंग का दूसरा किनारा पाकिस्तान की पोस्ट के ठीक सामने निकला हुआ है।
गणतंत्र दिवस से ठीक पहले पाकिस्तान की एक और साजिश का पर्दाफाश हो चुका है। सीमा सुरक्षा बल ने आज जम्मू संभाग के कठुआ जिले के hiranagar सेक्टर में अंतर्राष्ट्रीय सीमा के पास एक और tunnel को जो है डिटेक्ट किया है। इस समय मैं उसी tunnel के अंदर हूं और ये जो tunnel है इसका जो ओरिजिन पॉइंट है वो अंतर्राष्ट्रीय सीमा की दूसरी तरफ है जो कि पाकिस्तान में है। और ये tunnel खोदी गई थी ताकि यहाँ से जो है आतंकी भेजे जा सके। तो पाकिस्तान का एक बार जो है आतंकवादियों के प्रति जो आप देख सकते हैं कि कितना लगाव है उस वो एक बार फिर सामने आता है। और पाकिस्तान जो बार बार कोशिश करता है यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर तनाव बढ़ाने के लिए और यहाँ से आतंकियों की घुसपैठ कराने के लिए, उसका पर्दाफाश हो चुका है और समय रहते ही सीमा सुरक्षा बल ने इस tunnel को डिटेक्ट कर दिया है। और जहां तक इस tunnel की बात है तो जो सीमा सुरक्षा बल के जो आला अधिकारी हैं उनका कहना है कि इस tunnel की लंबाई लगभग 150 मीटर है, गहराई 25 से 30 मीटर है और यहीं से जो है आतंकी आए होंगे। अभी हाल फिलहाल में तो नहीं, लेकिन कुछ समय पहले घुसपैठ की की होगी आतंकवादियों ने। लेकिन जो बीएसएफ का जो एंटी tunnel ड्राइव जो इस समय चल रहा है उस उसमें जो है बीएसएफ को एक बहुत बड़ी सफलता मिली है। और इस सफलता ज़्यादा अहम है क्योंकि ये ठीक गणतंत्र दिवस से पहले इस tunnel को डिटेक्ट किया गया है। बीएसएफ का कहना है कि पिछले तीन महीने में ये तीसरी ऐसी tunnel है जिसको कि समय रहते ही डिटेक्ट किया गया। हालांकि जो हाल फिलहाल में अभी एक एनकाउंटर हुआ था जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग पर, तो ऐसी ही tunnel जो है सांबा जिले में मिली थी और उसी tunnel के जरिए जो है आतंकवादी जो है घुसपैठ करने में सफल हुए थे। लेकिन समय रहते ही जो इंटेलिजेंस इनपुट्स थे जम्मू श्रीनगर राष्ट्रीय राजमार्ग पर, उन तीनों जो आतंकवादी जो घुसपैठ किए हुए थे उनको ढेर कर दिया गया था। लेकिन अब जो है पाकिस्तान गणतंत्र दिवस से पहले ठीक जो है तनाव और बढ़ाना चाहता है, जम्मू कश्मीर में जो है आतंकियों की घुसपैठ कराना चाहता है। तो इसीलिए चाहे अंतर्राष्ट्रीय सीमा हो या नियंत्रण रेखा हो, सभी जगह जो है इस समय चाहे बीएसएफ हो या सेना हो, चौकसी इस समय बढ़ा दी गई है और ख़ासतौर पर जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है यहाँ पर जो है tunnel के जरिए के माध्यम से भी आतंकी जो है घुसपैठ कर रहे हैं। और यही एक tunnel है जिसको कि आज तड़के जो है बीएसएफ ने डिटेक्ट किया। मैं अपने कैमरा पर्सन से भी कहूंगा कि वो आपको इस tunnel की कुछ तस्वीरें दिखाए। आप देख सकते हैं कि कितनी बड़ी साजिश है और साफ तौर पर ये सीधे बात सामने आती है कि पाकिस्तानी रेंजर्स की सहायता के बगैर आतंकी जो है इस tunnel को खोदने में सफल नहीं हुए होंगे। तो पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट का सीधा इसमें हाथ दिखता है। तो एक बार फिर जो पाकिस्तान है उसका चेहरा बेनकाब होता है। एक तरफ तो पाकिस्तान जो है दुनिया भर में ये बात कहता है कि वो शांति चाहता है, सीमा पर जो है शांति चाहता है, तनाव नहीं चाहता है, लेकिन दूसरी तरफ देखिए पाकिस्तान का असली चेहरा जो है वो बेनकाब होता है इस tunnel के जरिए। ये सबूत है पाकिस्तान के बर्बर चेहरे का कि किस प्रकार जम्मू कश्मीर में जो है आतंकियों की घुसपैठ कराई जाती है, जम्मू कश्मीर के मासूम लोगों को आतंकवादी निशाना बनाते हैं और ये घुसपैठ जो है पाकिस्तान करवाता है, आतंकवादियों को भेजता है। और आप देखिए इस tunnel के अंदर से सैंड बैग्स मिले हैं और सीधा तौर पर आप देखिए कि कराची का ये सैंड बैग है, इसमें साफ तौर पर लिखा गया है। तो पाकिस्तान के खिलाफ और सबूत मिले हैं कि पाकिस्तान किस प्रकार आतंकवाद को बढ़ावा देता है जम्मू कश्मीर में। और ये सफलता जो है बीएसएफ को ठीक गणतंत्र दिवस से पहले मिली है, क्योंकि हमेशा पाकिस्तान इस फिराक में रहता है कि जब भी स्वतंत्रता दिवस हो या गणतंत्र दिवस हो, उससे उस उसके आसपास जो है कोई बहुत बड़ी आतंकी वारदात यहाँ जम्मू कश्मीर में कर दे। लेकिन बीएसएफ ने समय रहते ही इस tunnel को डिटेक्ट किया है और पाकिस्तान के नापाक मंसूबों पर एक बार फिर पानी फेर दिया है।
हालांकि सीमा से लगे इन क्षेत्रों में पाकिस्तान की तरफ से खोदी गई ये कोई पहली सुरंग नहीं मिली है। इसके पहले साल 2020 में अगस्त महीने में सांबा के सीमावर्ती गांव बैनग्लाड की सीमा पर एक सुरंग मिला था। सीमा से करीब 50 मीटर दूर इस सुरंग में पाकिस्तान के प्रिंट वाली बोरियां भी बरामद हुई थी, जिनमें रेत भरी हुई थी। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat Tak।